नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रभजोत, आप देख रहे हैं A2IT YouTube channel। तो स्वागत है आप सभी का AWS के एक और नए ट्यूटोरियल में। तो आज के इस ट्यूटोरियल में मैं बात करने जा रहा हूं CloudTrail की कि क्या होता है CloudTrail और कैसे हम उसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं अपने AWS अकाउंट में। तो दोस्तों बेसिकली CloudTrail एक ऐसी सर्विस है जिसकी हेल्प से हम अपने अकाउंट पे जितनी भी हम एक्टिविटीज को रन कर रहे हैं उन सभी को लॉग्स में रिकॉर्ड बना के रख सकते हैं और उन सभी रिकॉर्ड्स को सेव कर सकते हैं हमारे S3 बकेट में। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि कैसे हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं CloudTrail को। तो सबसे पहले लॉगिन कर लेते हैं अपने AWS अकाउंट को। तो सिंपली ओपन कर लेता हूं मैं। तो यहाँ पे हम लॉगिन हो चुके हैं मेरे Amazon Cloud Service पे। तो यहाँ पे सिंपली सर्च कर लेते हैं CloudTrail. तो यहाँ पे आपको वो सर्विस शो हो रही होगी, तो मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे हम CloudTrail के मेन डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। तो सिंपली क्लिक कीजिए क्रिएट अ ट्रायल पे। तो आपको स्टार्टिंग में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ये एक्चुअली क्विक ट्रायल के ऑप्शन है कि आप क्विकली बिना कि किसी भी कोई कॉन्फ़िगरेशन को मेंशन किए आप एक सिंपल ट्रायल को क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्रिएट ट्रायल पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मेरे पास एक क्विकली ट्रायल क्रिएट हो जाएगा। लेकिन आप अगर मैनुअली हर एक चीज को कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं तो आप दोबारा से यहाँ क्लिक कीजिए क्रिएट ट्रायल पे और अब आप एक एक चीज को अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले हमें बताना होगा यहाँ पे नेम, तो मैं इसका नेम रख देता हूँ ट्रायल वन और उसके बाद चलते हैं नीचे। तो यहाँ पे हमें स्पेसिफाई करनी है स्पेस। तो first of all option selected है कि वो ऑटोमेटिकली S3 बकेट को क्रिएट कर लेगा, या फिर आप यहाँ पे क्लिक करके अगर आपके पास कोई एग्जिस्टिंग बकेट है आप उसे भी यूज कर सकते हैं। फॉर नाउ मैं इसको ऑप्शन को चूज कर लेता हूँ क्रिएट अ न्यू बकेट और यहाँ पे बकेट का एक नाम दे देता हूं मैं।
इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड ट्रायल्स का नाम दे दिया है और उसके बाद नीचे चलते हैं। तो नीचे यहाँ पे हमारे पास इंक्रिप्शन आ जाती है, इन पर्टिकुलर लॉग्स पे भी आप इंक्रिप्शन सेट कर सकते हैं और अगर ये रिक्वायर्ड नहीं है आपके लिए तो आप सिंपल इसे अनटेक भी कर सकते हैं, तो वो इंक्रिप्शन रिमूव हो जाएगी। अगर आप इंक्रिप्शन लगा रहे हैं तो आपको यहाँ पे AWS KMS की की भी आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी, लेकिन अगर आप इंक्रिप्शन नहीं लगा रहे तो आपको वो मेंशन करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ से आप डायरेक्टली भी SNS सर्विस को इनेबल कर सकते हैं ताकि आपको डायरेक्टली नोटिफिकेशन मिलती रहे आपकी हर एक अपडेट की। उसके बाद नीचे हमारे पास ऑप्शन आ जाती है CloudWatch की, तो CloudWatch भी आप यहाँ से डायरेक्टली इनेबल कर सकते हैं और यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं अपने लोकल ग्रुप का नेम और आपकी जो CloudWatch है वो कॉन्फ़िगर हो जाएगी इस पर्टिकुलर क्लाउड ट्रायल के साथ। और उसके बाद साथ में आपको मेंशन करना होगा I am rule जो आप यूज करोगे CloudTrail को CloudWatch के साथ कनेक्ट करने के लिए। उसके बाद नीचे बात की जाए तो यहाँ पे आपको कुछ पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स मिल, देखने को मिल जाएंगे जो जो बैक एंड में वर्क कर रहे हैं। और उसके बाद नीचे ऑप्शनल है हमारे पास टैग्स जो हम लगा सकते हैं अपनी आइडेंटिफिकेशन के लिए। अगर आप मल्टीपल टैग्स को या ट्रायल्स को यूज कर रहे हैं तो आप सिंपली यहाँ पे टैग्स का इस्तेमाल करके उनमें आइडेंटिफिकेशन लगा सकते हैं कि कौन सा ट्रायल आप किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं। तो सिंपली अगर मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूं तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है कि हम कौन-कौन से इवेंट्स जो है वो अलाउ करना चाहते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पे मैनेज इवेंट्स अनेबल्ड है, लेकिन हम अगर चाहें तो डेटा इवेंट्स और साथ में इनसाइट्स इवेंट्स भी साथ ही में लगा सकते हैं ताकि हमें सभी इवेंट्स की अपडेट्स साथ ही साथ मिलती रहे। उसके बाद अगर नीचे चले तो नीचे हमारे पास मैनेज इवेंट्स के ऑप्शन में हमारे पास एपीआई एक्टिविटी को मॉडिफिकेशन करने के भी ऑप्शंस है। आप यहाँ पे उसको या तो सिर्फ रीड के लिए या सिर्फ राइट के लिए भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट आपको रीड एंड राइट दोनों पे मिल जाएगा ये। उसके बाद अगर मैं और ऑप्शंस की बात करूं तो आप यहाँ पे AWS KMS events की जो सर्विस है उसको एक्सक्लूड कर सकते हो, उसको रिमूव कर सकते हो इस पर्टिकुलर कैटलॉग से। और सेकेंडली हमारे पास जो अमेज़न की आरडीएस सर्विस रहती है हम उसे भी यहाँ से एक्सक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे बात करें तो यहाँ पे हमारे पास डाटा इवेंट्स के ऑप्शन आ जाती है। तो हम यहाँ पे डेटा इवेंट्स अगर ऊपर सेलेक्ट किए हैं तो हमें यहाँ पे डेटा इवेंट्स भी स्पेसिफाई करने होंगे कि हम किस पर्टिकुलर सर्विस के डेटा इवेंट्स जो चाहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डायनामो डीबी सेलेक्ट कर देता हूँ, तो हमें यहाँ पे मेंशन करना होगा कि हाँ भी कौन से हम डायनामो डीबी में किस पर्टिकुलर सर्विस के जो लॉग्स हैं वो चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अभी लॉग्स ऑल इवेंट्स पे कॉन्फ़िगर्ड है, लेकिन मैं इन पे रीड ओनली या राइट ओनली या फिर कस्टमली भी डिफाइन कर सकता हूँ कि मुझे किस पर्टिकुलर या किस स्पेसिफिक सर्विस के लिए ये चाहिए। तो चलिए वापस से ऑल लॉग्स ही सिलेक्ट कर लेता हूं मैं। उसके बाद नीचे जाएं तो नीचे हमारे पास ये आ जाता है इनसाइड इवेंट्स। तो आप यहाँ पे एपीआई कॉल रेटिंग वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं इस पर्टिकुलर इवेंट के साथ नहीं जाने वाला हूँ तो इसे मैं अनटिक कर देता हूँ। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है नेक्स्ट का, तो नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना जो आपने क्लाउड ट्रायल क्रिएट किया है उसकी सारी स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो एक बार रीचेक कर लीजिए उन्हें और देन क्लिक कर दीजिए क्रिएट ट्रायल पे, और आपका यहाँ पे ट्रायल बन के रेडी है। तो जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अभी हमारे पास यहाँ पे कोई भी हमने टैग्स वगैरह अप्लाई नहीं किए तो वो हमें यहाँ पे शो नहीं हो रहे। उसके बाद जैसा कि मैंने बात की थी कि इसने ऑटोमेटिकली क्रिएट कर देगा जी एस थ्री बकेट को, तो वो भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो सिंपली ओपन करते हैं एस थ्री बकेट को।
तो यहाँ पे हमें दो बकेट्स शो हो रही हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो ऑटोमेटिकली क्रिएट हुआ था हमारा CloudTrail उसकी, और सेकेंडली जो हमने मैनुअली क्रिएट किया था उस पर्टिकुलर ट्रायल की बकेट। तो यहाँ पे आपको अगर हम इसे ओपन करें तो हमारे पास यहाँ पे इनबिल्ट काफी सारे फोल्डर्स बीच के बीच मिल, देखने को मिल जाते हैं। तो इसने बेसिकली फोल्डर्स वाइज जो डेटा लॉग्स है उनको स्टोर करना स्टार्ट कर दिया है। तो अगर मैं वापस जाऊं ट्रायल डिटेल्स में और यहाँ से वापस चले इसके डैशबोर्ड पे, तो आपको यहाँ पे पर्टिकुलरली इवेंट्स शो होने स्टार्ट हो जाएंगे कि कौन-कौन से इवेंट्स जो है वो पर्टिकुलरली वर्क कर रहे हैं। अब अगर आपके अकाउंट में कोई भी अपडेट होती है, आप कोई भी चीज मॉडिफाई करते हो, तो आपको उसके इवेंट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सेकेंडली और सेकेंडली वो सारे ट्रायल्स जो है वो हमारे S3 bucket में जाके स्टोर होते रहेंगे, वो सारे ट्रायल्स के कैट हमारे लॉग्स। तो इस तरह से आप अपने AWS account पे ट्रायल को क्रिएट करके लॉग सेट कर सकते हो और चेक कर सकते हो अपनी एक्टिविटीज को। सेकेंडली इस पर्टिकुलर CloudTrail के साथ आप CloudWatch को अटैच करके हर टाइम की अपडेट अपने स्मार्टफोन या फिर अपनी ईमेल पे रिसीव कर सकते हो। तो चलिए आज के इस ट्यूटोरियल में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में कुछ नई कमांड्स या नई इंफॉर्मेशन के साथ।